गलसुआ को अंग्रेजी में मम्प्स कहते हैं। ये एक viral disease है और जो वायरस है वो आरएनए वायरस है, वो पारामिक्सोविरिडे फैमिली का है और ये मोस्ट कॉमनली जो सलेवरी ग्लैंड को इन्फेक्ट करता है। सलेवरी ग्लैंड में भी मोस्ट कॉमनली होता है पैरोटिड ग्लैंड, जो हमारे चेहरे के दोनों तरफ कान के सामने और नीचे होता है। इसमें सबसे पहले इन्फेक्शन होने के दो से तीन हफ्ते यानी कि चौदह से लगभग पच्चीस दिन के बाद सिम्टम्स आने शुरू होते हैं। जो जोखिम कारक गलसुआ के हैं, यद्यपि गलसुआ एक माइनर बीमारी है, बहुत सीवियर नहीं होता है, लेकिन कुछ लोगों में गलसुआ की वजह से सुनने में कमी आ जाती है, बहरापन आ जाता है। कुछ लोगों में टेम्पररी बहरापन होता है, जो गलसुआ के ठीक होने के बाद बहरापन भी धीरे धीरे ठीक हो जाता है, लेकिन कुछ लोगों में ये परमानेंट भी रह जाता है। कुछ लोगों में टेस्टिकुलर स्वेलिंग आ जाती है, जो हमारे अंडकोश में स्वेलिंग आ जाती है पुरुषों में, अंडकोश में दर्द और सूजन। इसके साथ साथ प्रजनन क्षमता भी थोड़ी सी अफेक्टेड होती है। ऐसे लोगों में थोड़ी सी स्टेरिलिटी आ जाती है, नपुंसकता आ जाती है। महिलाओं में भी ओवरी में सूजन आ जाता है, ओवरी में पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है। कुछ लोगों में ब्रेस्ट में, पेनक्रियाज में, फिर मेनिंजेस और ब्रेन में सूजन आ जाती है, जो काफ़ी खतरनाक होता है, जानलेवा होता है। सबसे पहले तो गलसुआ इन्वॉल्व होने के दो से तीन हफ्ते के बाद सिम्टम्स आते हैं और जो अफेक्टेड पर्सन है वो इन्फेक्ट होने के एक हफ्ते पहले से लेके ठीक होने के एक हफ्ते बाद तक ये इन्फेक्शन फैलाते हैं, जो कि इन्फेक्टेड पर्सन के छींकने से, खांसने से, उनके सलाइवा के टच में आने से, एक साथ खाने से, खाना शेयर करने से भी दूसरे लोगों को हो जाता है। गलसुआ के जो मरीज हैं उनके जो लार की अगर जांच की जाए तो उसमें एंटीजन वायरस को डिटेक्ट किया जा सकता है। गलसुआ के इन्फेक्टेड मरीज के ब्लड में भी वायरस देखा जा सकता है और गलसुआ के जो इन्फेक्टेड मरीज हैं उनके शरीर में एंटीबॉडी पाया जाता है, जिससे इसकी जांच होती है। गलसुआ का उपचार मेनली डिपेंड करता है कि जो भी गलसुआ के सिम्टम्स हैं, मरीज़ को जो दिक्कत है उनको आराम पहुंचाने के लिए सिम्टम्स मेडिसिन दी जाती है, क्योंकि गलसुआ एक वायरस जनित रोग है और इसके कोई स्पेसिफिक मेडिसिन नहीं होती है, ये सेल्फ रिजॉल्विंग होता है। सबसे पहले तो हम मरीज़ को आइसोलेट करते हैं, आइसोलेशन में रखते हैं, क्योंकि चूंकि ये विषाणु जनित है और कंटाजियस डिजीज़ है। सबसे पहला सिम्टम मरीज़ को आता है बुखार, तो हम बुखार के लिए मरीज़ को पैरासीटामोल देते हैं। मरीज़ के जौ में और चेहरे के दोनों तरफ सूजन आ जाता है, तो उसके लिए दर्द और सूजन के लिए भी हम लोग दवाई देते हैं। इसके बाद मरीज़ को हम लोग एडवाइस करते हैं कि बर्फ़ से या फिर गर्म कपड़े से मरीज़ को कान के साइड में नीचे और चेहरे के दोनों तरफ सेकाई करनी चाहिए, इससे मरीज़ को काफ़ी राहत मिलती है। जितना गर्म पानी, चूँकि ये वायरस जनित रोग है तो मरीज़ को एडवाइस करते हैं कि खूब पानी पिए, चूँकि इसमें हमारे जौ में सूजन आ जाती है और इसमें लार, चूँकि पैरोटिड ग्लैंड का इन्वॉल्व होता है, पैरोटिड ग्लैंड लार, हमारे मुंह में जो सलाइवा है, लार बनता है, वो सेक्रेट करता है पैरोटिड ग्लैंड। तो हम लोग मरीज़ को सलाह देते हैं कि वैसी चीज़ें ना खाएं जिसे चबाने, ज़्यादा चबाने की ज़रूरत पड़े। लिक्विड जितना ले सकते हैं और सॉफ्ट डाइट लें। सॉफ्ट डाइट से चबाने में मरीज़ को चबाना कम पड़ेगा तो आ, हमारे जौ में दर्द कम होगा। और चूँकि ये वायरस जनित रोग है तो मरीज़ जितना पानी ले उतना बढ़िया है मरीज़ के लिए। वायरस जनित रोग है तो इसमें एंटीबायोटिक का कोई ख़ास रोल नहीं होता है। एंटीबायोटिक हम लोग देते हैं जब हमें ये आभास होता है कि मरीज़ को कोई secondary infection, secondary bacterial infection हो रहा है, तब एंटीबायोटिक साथ में जोड़ा जाता है। अदरवाइज़ केवल मम्प्स अगर हो, केवल गलसुआ हो, तो इसमें एंटीबायोटिक नहीं दी जाती है, केवल सिम्पटमेटिक इलाज ही किया जाता है। यद्यपि गलसुआ एक माइनर डिजीज़ है, बहुत सीवियर नहीं होता है और सेल्फ रिजॉल्विंग है, परंतु फिर भी इसके कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं। कुछ मरीज़ों में टेस्टिकुलर स्वेलिंग के बाद उनकी प्रजनन क्षमता अफेक्टेड हो जाती है। महिलाओं में ओवेरियन स्वेलिंग हो जाता है और पेनक्रियाज में सूजन आ जाती है। कुछ लोगों में मेनिंजेस और ब्रेन में सूजन आ जाता है, जो कि लाइफ थ्रेटनिंग होता है, खतरनाक होता है। गलसुआ एक वायरस जनित रोग है। इससे बचाव के लिए सर्वप्रथम जो अफेक्टेड पर्सन है उनके कांटेक्ट में नहीं आना चाहिए और अफेक्टेड पर्सन को भी इंस्ट्रक्ट करना चाहिए कि वो जब भी खांसते हैं, छींकते हैं तो मुंह पे कपड़ा रख लें। दूसरी बात कि जब भी अफेक्टेड पर्सन का सलाइवा दूसरे पर्सन के कांटेक्ट में आएगा या, या अफेक्टेड पर्सन खाना शेयर करता है, अफेक्टेड पर्सन के बर्तन में खाते हैं, तो दूसरे लोग अफेक्टेड हो जाते हैं, चूँकि ये viral disease है। तो इसमें हमें इन चीज़ों से बचना चाहिए। तो ये हमारे शरीर की सेल्फ इम्यूनिटी पर डिपेंड करता है कि हमारी इम्यूनिटी जितनी अच्छी होगी हम उतना जल्दी ठीक होंगे, या हमारे शरीर की इम्यूनिटी जितनी अच्छी होगी हम उतने कम सिम्टम्स आएंगे। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, मम्प्स के लिए वैक्सीन लगता है, जो डब्ल्यू एच ओ गाइडलाइन में भी है कि जो पहला डोज है वो बच्चों को लगता है 12 से 15 महीने के उम्र में, जो एम एम आर वैक्सीन के रूप में हम लोग यहाँ इंडिया में दे रहे हैं। इसका दूसरा डोज 4 से 6 साल की उम्र में दिया जाता है, जिससे कि वैक्सीन लेने वाले लोग कभी अफेक्टेड नहीं होते हैं। गलसुआ के रोगियों को लिए सबसे पहले इंस्ट्रक्ट किया जाता है कि वो ऐसी चीज़ें ना खाएं जिसे चबाने की ज़्यादा ज़रूरत हो, मुलायम खाना खाएं और कोशिश करें कि लिक्विड डाइट जितना ले सकते हैं उतना लें। ठंडा चीज़ ना लें, गुनगुना चीज़ लें, गर्म चीज़ लें, ताज़ा चीज़ लें, तो ये उनके लिए ज़्यादा सुविधाजनक रहता है। खाने में भी सुविधा होती है और उनके लिए अच्छा रहता है।